हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका FACT MOTO पे। ये संसार प्रगतिशील है और हर घंटे ना जाने कितने विकास हो रहे हैं और वो जरूरी भी है इंसानों के लिए। मगर कुछ ऐसे भी मकान मालिक है जो अपना घर या जमीन नहीं बेचते हैं विकास के क्षेत्र में, जिससे बहुत सारी बाधाएं आती है। तो आइए जानते हैं ऐसे ही पांच ज़िद्दी मकान मालिकों के बारे में जिन्होंने अपना घर बेचने से इनकार कर दिया।
दो हज़ार नौ में चीन के शानडोंग प्रांत में स्थानीय बिल्डर द्वारा ऊंची ऊंची इमारत खड़ी की जाने वाली थी। वहां के लगभग सभी मकान मालिकों ने अच्छी कीमतें मिलने पर अपनी अपनी जमीन को बेच दिया था, बस एक परिवार को छोड़कर। इस परिवार में दो बूढ़े पति पत्नी रहते थे जो अपना घर बेचना नहीं चाहते थे। बिल्डर ने ये घर खरीदने का हर तरीका अपना लिया था पर वे असफल रहे। इसी के चलते उन्होंने उस घर को छोड़कर बाकी जगह पर इमारतें खड़ी करने की सोची। जब खुदाई की गई तो उस परिवार के चारों तरफ की जमीन खोदी गई, जिसके चलते पावर सप्लाई, वाटर सप्लाई बंद हो गया। अब वो कहीं आ जा नहीं सकते थे, इसीलिए उन्होंने आखिरकार ये घर ही बेच दिया। कुछ साल पहले अमेरिका में रहने वाली एडल्ट मैकफुल नामक चौरासी साल की महिला उनके वसूलों की वजह से चर्चा में आ गई। हॉलीवुड में बनी अप नामक ये मूवी इसी महिला से प्रेरित है। अमेरिका के सिएटल शहर में व्यावसायिक बिल्डिंग का निर्माण किया जाने वाला था, तब इस महिला ने अपना घर संबंधित लोगों को बेचने से मना कर दिया था। उसने लगभग चालीस लाख के प्रस्ताव को ठुकरा दिया था, इसलिए ये निर्माण उस घर को छोड़कर पूरा करना पड़ा। छियालीस साल की उम्र में उनकी मौत हो गई। चौंकाने वाली बात ये थी कि उस महिला ने मरने से पहले अपना ये घर उस कंस्ट्रक्शन के सुप्रिटेंडेंट के नाम कर दिया था, क्योंकि उन दोनों के बीच अच्छी दोस्ती हो गई थी। दो हज़ार तीन में चीन के शंघाई शहर में हाईवे तैयार किया जाना था, जिसके चलते कई घर मकान मालिकों ने अपने घर और जमीन की अच्छी कीमतें मिलने पर सरकार को बेच दिए। सरकार ने उन्हें चार फ्लैट, एक सौ तीस स्क्वायर की जमीन और अस्सी लाख की प्रॉपर्टी उनके घर और जमीन के बदले में दे दिए, जिनको वहां के लोगों ने हंसी खुशी ले लिया। पर वहां के एक मकान मालिक ने अपना घर बेचने से मना कर दिया, इसीलिए जो हाईवे चार लेन का बनने का था उसे दो लेन में बनाना पड़ा। आज ये घर ठीक रास्ते के बीच में खड़ा है, जो प्रवासियों के लिए परेशानियों का सबब बन चुका है। ईसामेल बरमुदा, जो मियामी अमेरिका का रविवासी है, उसका एक पुराना घर शहर के बीच में खड़ा है। उसका कहना है कि ये जगह पवित्र जगह है, जहां अमेरिका का बड़ा इतिहास दफन है, जहां कई पुरानी चीजों के अवशेष आज भी मिलते हैं। जो निर्माण इस शहर में चल रहा है उससे संबंधित इस इतिहास से वहां के लोगों को कोई लेना देना नहीं है, और इसी वजह से उस मकान मालिक ने दस करोड़ के प्रस्ताव के बावजूद भी इस घर को नहीं बेचा।
चीन में आवाजाही बनाने के लिए एक हाईवे का निर्माण किया जाने वाला था। जिस जगह यह निर्माण किया जाने वाला था वहां के रहिवासी ने अच्छी खासी कीमतें मिलने पर उस जमीन को बेच दिया। पर बहत्तर साल की तेन और उसकी पत्नी ने घर और खेत को छोड़ने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि घर के बदले दिए जाने वाली रकम सही नहीं है, इसीलिए उन्होंने अपना घर नहीं बेचा और अब ये घर कुछ इस तरह दिखता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा और दोस्तों के साथ शेयर करना और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको हर एक नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.